हेलो एवरीवन, तो ये एक हमारी सीरीज़ है, सीरीज़ ऑफ लेक्चर्स है Introduction To Meraki के लिए, जहां हम मेराकी के बारे में सीखेंगे जो आपको अलग अलग चीज़ों में ट्रेन करते हैं, जैसे कि Python Programming या फिर इंग्लिश, स्पोकन इंग्लिश या फिर टाइपिंग में ट्रेन करते हैं। और इस इंट्रोडक्शन से हम समझेंगे कि मेराकी हमें Python Programming सिखा के किस तरीके से अपने ड्रीम Jobs, सक्सेसफुल करियर के तरफ लेके जा सकता है। तो हम सबसे पहले जो चीज़ देखेंगे वो है कि हमें Programming क्या है और हमें इसे क्यों सीखना चाहिए। इसके बाद हम देखेंगे Programming में अपॉर्चुनिटीज, करियर्स, Jobs क्या है, कैसे आप पैसे कमा सकते हैं Programming करके, Programming सीखने के बाद, और मेराकी आपको इस जर्नी पे कैसे लेके जाएगा। पहले आपको Programming कैसे सिखाएगा और उसके बाद आपकी जो ये ड्रीम्स है, ये जो ड्रीम Jobs है, करियर्स है, यहाँ तक आपको कैसे कनेक्ट करवाएगा। तो सबसे जो फर्स्ट हमारी इंपॉर्टेंट स्लाइड है यहाँ पे वो ये है टेबल ऑफ कंटेंट्स की, जहाँ पे हम देखेंगे कि इन सब लेक्चर्स में हम क्या सीखेंगे। तो सबसे पहले लेक्चर में, अभी के लेक्चर में हम ये सीखेंगे कि Programming क्या है, फिर Python ही क्यों सीखेंगे हम Programming में, फिर उसकी प्रॉस्पेक्ट्स क्या है, Programming सीखने से क्या फायदे हैं, क्या आप आगे जाके कर सकते हैं Programming सीखने से, और उसके बाद हम फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स के बारे में एक छोटा सा डिस्कशन करेंगे, बट वो हमारे अगले लेक्चर में होगा। तो इसके बाद की सब चीजें हमारे अगले लेक्चर्स में आएगी। तो सबसे पहले हम देखेंगे Programming क्या है। Programming एक बड़ी सिंपल सी कॉन्सेप्ट है जिसमें बेसिकली हम कंप्यूटर को बताते हैं कि क्या करना है और कैसे करना है, और ये हम उसको कुछ इंस्ट्रक्शंस, कुछ आदेश देके करते हैं, जिसको हम एक अलग भाषा में लिखते हैं, जिसको बोलते हैं Programming लैंग्वेज। तो जो Programming लैंग्वेजेस है, जैसे उनके टाइप्स होते हैं Python, C++, Java etcetera, ऐसे अलग अलग टाइप के Programming लैंग्वेज होते हैं। बट हम यहाँ पे Python पे ही फोकस करने वाले हैं। क्यों हम ऐसा करेंगे वो भी हम आगे जरूर देखेंगे। अब Programming लैंग्वेजेस जो है वो आजकल सब जगह यूज की जाती हैं, भले ही वो मोबाइल फोन हो या फिर रॉकेट हो, हर जगह Programming लैंग्वेजेस और प्रोग्राम्स का यूज किया जाता है इंस्ट्रक्शन देने में, आदेश देने में कि क्या करना है, कहाँ करना है, कैसे करना है। तो Programming का फायदा ये होता है कि Programming से आप ऐसी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो जो आपके लिए इंसान आराम से नहीं कर सकते। Programming सीखने से आपकी बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज खुल जाती हैं, बहुत सारे दरवाजे खुल जाते हैं जहाँ पे आप काम कर सकते हैं, सैलरी ले सकते हैं, पैसे कमा सकते हैं। और Programming करने से यानी कि Code लिखने से आपका लॉजिक बहुत इंप्रूव कर सकते हैं आप स्मार्टर बन सकते हैं, ओवरऑल क्रिएटिविटी बढ़ा सकते हैं, पैसे कमा सकते हैं और दूसरों की हेल्प भी कर सकते हैं उनको एक बेटर फ्यूचर के लिए आगे बढ़ने के लिए।
तो सबसे पहले देखते हैं इसके आगे कि हम Python एक्चुअली क्यों सीखेंगे। तो Python सीखने के ना कुछ फायदे हैं। मेराकी में हम Python इसलिए सिखाते हैं दूसरी कोई भी Programming लैंग्वेज के ऊपर सबसे पहले, क्योंकि Python सीखने के लिए, समझने के लिए और लिखने के लिए बहुत ईजी और फास्ट होती है। Python जैसे जो लिखते हैं वो काफ़ी हद तक इंग्लिश से सिमिलर होती है। Python को यूज़ करना free है और Python ओपन सोर्स है। इसका मतलब Python से बनाई हुई चीज़ के लिए अगर आप उसे बेचने जाएं तो आपको किसी को पैसे नहीं देने होंगे। ओपन सोर्स का ये भी मतलब होता है कि बहुत सारे कम्युनिटी में और Python के प्रोग्रामर बैठे हैं जो Python यूज़ करते हैं, जो उसकी लाइब्रेरीज बनाते हैं, जो आपको free ऑफ कॉस्ट अवेलेबल की है Python के ओपन सोर्स नेचर की वजह से। उसके बाद Python में जो अर्निंग पोटेंशियल है, यानी आप जितनी कमाई कर सकते हैं, वो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि वो वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा पॉपुलर Programming लैंग्वेज है। और यहाँ पे एवरेज स्टार्टिंग सैलरी होती है अराउंड 5 लाख साल का। तो इसके अलावा ये भी है कि Python में आप एक बार जो Program लिखेंगे वो आप कितनी भी बार अलग अलग प्लेटफॉर्म में सेम टू सेम रन कर पाएंगे, चला पाएंगे। अलग अलग प्लेटफॉर्म यानी कि मोबाइल हो गया, टैबलेट हो गया, विंडोज हो गए, मैक हो गया, हर चीज में आप एक ही लिखा हुआ Program, सेम Program चला पाएंगे। और Python में वास्ट लाइब्रेरी रिसोर्स है जिसकी वजह से Python सूटेबल है अलग अलग टाइप की एक्टिविटीज करने के लिए, जैसे कि वेबसाइट बनाने से लेकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेकर एप्लीकेशन डेवलपमेंट करने, सब चीज के लिए। तो जो वास्ट लाइब्रेरी रिसोर्स है, इसका यही मतलब है कि जो ओपन सोर्स है Python, इसका मतलब जो Python के प्रोग्रामर है वो जो Program बनाएंगे वो ऑनलाइन उस Program को free में आपको अवेलेबल करवा सकते हैं, जिसको आप वैसे के वैसे उठा के आपके Program में यूज करके आपका टाइम, एनर्जी और बेसिकली रिसोर्सेज बचा सकते हैं। अब हम आगे देखेंगे प्रोस्पेक्ट्स ऑफ कंप्यूटर Programming. तो प्रोस्पेक्ट्स ऑफ कंप्यूटर Programming में क्या है, मतलब हम Programming सीख के आगे क्या कर सकते हैं। तो Programming सीखने से तीन मेजर टाइप की चीजें आपके लिए फायदेमंद होंगी। सबसे पहली चीज है Learning प्रोस्पेक्ट्स, यानी कि आप क्या क्या सीख सकते हैं, मेंटली आपका इंप्रूवमेंट कैसे हो सकता है। तो इसमें आगे आप देख रहे हैं चार चीजें होती हैं: logical reasoning, structural thinking, creative thinking और एल्गोरिथमिक थिंकिंग। लॉजिकल रीजनिंग तो आप सब जानते हैं, जैसे लॉजिक आपका आप इंप्रूव कर सकते हैं, किस तरीके से आप सोचते हैं, किस तरीके से आप कितना जल्दी आप सोच सकते हैं, वो सब तरीके के इंप्रूवमेंट के लिए Programming काफी अच्छा है। स्ट्रक्चरल थिंकिंग मतलब एक स्ट्रक्चर में कैसे सोचना, कैसे आपका जो सोचना होगा वो स्टेप बाय स्टेप होगा। पहले आप बेसिक से शुरू करके एडवांस पे कैसे सोचेंगे कोई एक प्रॉब्लम को या बाकी सब प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। क्रिएटिव थिंकिंग आप सब जानते हैं, जैसे कि आउट ऑफ the box सोचना, कुछ अतरंगी सोचना जो नॉर्मल दिख नहीं रहा है आंखों से पहले, उस टाइप की चीजें भी आप सोच पाएंगे। तो उस टाइप के चीज सोचने में आपका इंप्रूवमेंट होगा। और एल्गोरिथमिक थिंकिंग मतलब क्या हुआ कि स्टेप बाय स्टेप, यानी कि किसी रूल को फॉलो करना या किसी रूल को बनाना, ये सब चीजें आप सीख पाएंगे और ये सब चीजें आप कर पाएंगे। ये चारों चीजों का आज आप यूज ऑलरेडी कर रहे हैं अपने लाइफ में, जाने अनजाने में, बट Programming करने से इन सबको आप इंप्रूव कर पाएंगे। अब रही बात एम्प्लॉयमेंट प्रोस्पेक्ट्स की, कि आप सबको जान के आश्चर्य होगा कि आज के डेट में 80% से ज्यादा सारे Jobs दुनिया के किसी ना किसी तरीके से कंप्यूटर को रिक्वायर करते हैं, कंप्यूटर चाहिए होता है उस जॉब में, ठीक है। और इंडिया की अगर मैं बात करूं तो इंडिया में कहा जा रहा है कि नेक्स्ट 5 साल में लगभग 10 से 25 लाख नए Programming के Jobs, Coding के Jobs, कंप्यूटर Programming के Jobs बनेंगे और हमारी गवर्नमेंट भी इसको सपोर्ट कर रही है। और ये नए Jobs के लिए आप लोग सब एलिजिबल हो जाएंगे अगर आप Programming सीखेंगे तो। रही बात तीसरी चीज जो है हमारी, वो है इंटरसेक्शनैलिटी ऑफ करियर्स, यानी कि करियर्स या अलग अलग Jobs आपस में कैसे मिलते हैं और इन सब में Programming कहाँ फिट होता है। तो आज के डेट में सभी करियर्स में कहीं ना कहीं Programming का यूज किया जाता है और Programming का यूज किया जा सकता है। भले ही आप टेलर के शॉप में चले जाओ या फिर आप कोई दुकान में चले जाओ, वहां पे बिल बनाने के लिए Programming का यूज किया जा सकता है। टेलर के दुकान में मेजरमेंट करने के लिए Programming का यूज किया जा सकता है। मैन्युफैक्चरिंग में चले जाओ, आप कहीं भी चले जाओ, आपको कहीं ना कहीं Programming का यूज मिल जाएगा। तो इस वजह से प्रोस्पेक्ट्स ऑफ Programming, यानी Programming का कहाँ यूज होता है, क्या फायदे हैं, क्या फ्यूचर है Programming का, वो आज के डेट में हर जॉब में, हर इंडस्ट्री में लगे जा रहा है। तो ये फर्स्ट क्लास में यहाँ पे एंड करना चाहूंगा, बट एंड करने से पहले मैं आपको जरूर पूछना चाहूंगा कि ये सब सुनने के बाद आपको क्या लगता है कि कौन सी कंपनीज है दुनिया में ऑलरेडी जिसके बारे में आप जानते हैं जहां पे कंप्यूटर Programming के Jobs होंगे, कंप्यूटर Programming के किस टाइप के Jobs होंगे, ये भी मैं आपसे पूछना चाहूंगा। तो इस सब के बारे में हम जरूर सीखेंगे इसके अगले क्लास में।